दोस्तों नमस्कार, आज है 23 अप्रैल 2020 और आज की हम देखते हैं इम्पोर्टेंट करेंट अफेयर्स। आप लोग अब पूरे ज़ोर शोर से तैयारी में लग जाइए। 2020 आपके लिए होने वाला है, तो बगैर कुछ सोचे समझे आप सही दिशा में जो सेक्शन ज़्यादा पूछे जाते हैं उनमें फोकस होकर तैयारी कीजिए और इस बार का बहुत आसान एग्ज़ाम आपके लिए होने वाला है। आप प्री क्वालिफाई करने के बाद मेंस आसान होने वाला, क्योंकि मेंस में ज़्यादा आपका कंपटीशन नहीं रहने वाला, क्योंकि आपका नंबर ऑफ वैकेंसी कम है। दूसरा, मेंस आपको ज़्यादा सोचना नहीं कि आपका मेंस में क्या, क्योंकि उसी रेशियो में मेंस में बच्चे क्वालिफाई करवाए जाएंगे। अगर 200 अभी मान लेते हैं वैकेंसी है तो इसको देखते हुए मात्र 13 गुना बच्चे अर्थात 2600 बच्चे क्वालिफाई किए जाएंगे, तो 2600 के बीच आपका ही कंपटीशन मेंस में होगा। तो मेंस को लेकर आपको परेशान नहीं होना, अब आपका पूरा फोकस प्रीलिम्स पर हो जाना चाहिए क्योंकि समय कम है। तो इसी के साथ हम लोग करंट अफेयर्स आज का डिस्कस करते हैं, लेकिन उसके पहले आप पूरा वीडियो देखिए और एक काम आप कर सकते हैं कि कम से कम वीडियो को लाइक शेयर तो कर दिया करिए। तो देखते हैं, मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा, मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा एक ई लर्निंग ऐप यानी विकसित किया गया है, यानी ई लर्निंग कंटेंट योगदान को आमंत्रित करने के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम लॉन्च किया गया है। इसी को विद्यादान 2.0 का नाम दिया गया। तो आपके एग्जाम में पूछ लेगा कि विद्यादान 2.0 किसके द्वारा ये शुरू किया गया, ये नेशनल प्रोग्राम राष्ट्रीय कार्यक्रम है, तो आपका उत्तर हो जाएगा मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा। ये विद्यादान 2.0 है क्या, तो ई लर्निंग कंटेंट है। इसमें विश्व के विभिन्न भागों से सभी के द्वारा ई लर्निंग कंटेंट में योगदान अपना कंट्रीब्यूशन देने के लिए आमंत्रित किया गया है और इसके लिए दीक्षा नामक पोर्टल का प्रयोग किया गया है। तो दीक्षा पोर्टल हम पहले भी पीछे पिछले वाले वीडियो में काफ़ी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। तो दीक्षा पोर्टल पर के माध्यम से विद्यादान 2.0 पर आप अपने ई लर्निंग कंटेंट जो आपके पास है वो किसी भी सब्जेक्ट से हो सकता है, आपका अब मैथ रीजनिंग, आपका जीएस या अन्य जो भी आपका ई कंटेंट है उसको आप प्रोवाइड करा सकते हो।
तो ये आपका टूल विकसित किया गया है। तो ध्यान दीजिएगा, विद्यादान 2.0 आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। आगे देखते हैं, उच्च गुणवत्ता की सामग्री प्राप्त करने के लिए क्राउड सोर्सिंग टूल के उपयोग पर जोर दिया गया है। तो आपकी क्यों ऐसा किया जा रहा? क्योंकि यानी हाई क्वालिटी की कंटेंट या सामग्री प्राप्त हो जाए ताकि उसका लाभ अब पूरे भारत में उठाया जा सके, इसीलिए इसको विकसित किया गया है। अगला हम देखते हैं विश्व विश्व प्रेस स्वतंत्रता या इसी को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 के नाम से जाना जाता। तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है आपका। तो जान लेते हैं कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है क्या, कौन संस्था इसको जारी करती? तो एक मीडिया वॉचडॉग ग्रुप है और इसी को रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स कहा जाता। और ये कहाँ स्थित है? ये फ्रांस की राजधानी पेरिस में स्थित एक एनजीओ नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। 2016 के आईएएस प्रीलिम्स में रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के बारे में पूछा गया था, ये क्या है? तो यह एक प्रकार का एनजीओ है, यानी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, गैर लाभकारी संस्था है, गैर सरकारी गैर सरकारी संस्था है, एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। तो ध्यान रखिएगा। और ये आपका पेरिस स्थित है। तो लगातार अभी 180 देश की सूची जारी की गई और इनमें रैंकिंग दी गई। इनमें लगातार चौथी बार शीर्ष पर आपका कौन बना हुआ? नॉर्वे बना हुआ है। तो आपका कुछ आपका टॉप वाले कंट्री आपको पता होना चाहिए। तो शीर्ष 180 देशों में पहली रैंक किसको मिली? नॉर्वे को, और दूसरी फिनलैंड को, और तीसरी डेनमार्क को। तो आपको यहाँ एक आपको बताते हैं, नॉर्वे वह से समाप्त हो रहा तो वह पहले आता, उसके बाद आपका वह के बाद आपका पा फा बा भा मा, उसके बाद आ, फिनलैंड आपका दूसरे नंबर पे है और फिनलैंड में ये आपका डा से समाप्त हो रहा तो अगला ये डा से शुरू हो रहा। तो बहुत आसान है आपका डेनमार्क आपका क्या होगा, लास्ट में होगा। तो तीन देश आपको याद हो गए, नॉर्वे, फिनलैंड, डेनमार्क। तो आपका नॉर्वे हो गया, दूसरा फिनलैंड है, और ये डा से जब समाप्त हो रहा तो अगला देश तीसरा डा से ही शुरू हो रहा। तो ये आपका इंटरलिंकिंग दोनों के बीच ये आपका ध्यान रखिएगा। तो आपका आगे पीछे आपका तीन देश दे दिया तो गलत नहीं होगा। तो शीर्ष पे नॉर्वे चौथी बार आपका सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया है, दूसरे नंबर पे फिनलैंड है और तीसरे नंबर पे डेनमार्क है। तो प्रश्न ये उठता है कि भारत की पोजीशन क्या है? तो भारत पिछले साल 2019 में 140 स्थान पे था, ये दो स्थान नीचे गिर गया और इस बार भारत की पोजीशन कितनी हो गई है? 142 भारत को 142वां स्थान दिया गया है। इसके संबंध में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी इसमें कहे गए। क्या कहा गया? कहा गया 2019 ऐसा साल बीता है कि मीडिया पर्सन्स या जर्नलिस्ट की भारत में कोई मृत्यु नहीं हुई, जबकि 2018 में छः लोगों को की मृत्यु हुई थी। इनमें कुल 180 देशों को शामिल किया गया, ऊपर ही बताए, और सबसे नीचे जो एक सौ अस्सीवां स्थान दिया गया, अब आपको स्पष्ट हो गया होगा किसको दिया गया, तो उत्तर कोरिया को क्या किया गया, सबसे निचला स्थान दिया गया है, जबकि चाइना को 177, एक सौ सतहत्तरवां स्थान मिला है। पाकिस्तान व बांग्लादेश भी भारत से नीचे हैं। भारत से नीचे का मतलब हुआ उनकी रैंक 142 से कम है, कम है। आगे देखिएगा, अगला यह न्यूज में था कि बेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट यूएसए में आधारित है, तो ध्यान दीजिएगा ये बेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट है क्या, ये चर्चा में क्यों रहा? क्योंकि तेल के दाम लगातार कोरोना कोविड नाइन्टीन के प्रकोप के कारण लगातार गिरते गए और अभी न्यूज में आया कि बेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट के दाम कितने, चालीस दशमलव तीन दो बैरल प्रति डॉलर माइनस में हो गए हैं। माइनस का मतलब अब आपकी आगे हम अभी समझने वाले माइनस में हो गए तो इसका मतलब क्या है, निगेटिव रेट पहुंच गई है, तो ये इसका मतलब क्या है, तो जो पहले समझ लीजिए बेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट है क्या, ये क्रूड ऑयल कंपनी है, एक प्रकार की क्रूड ऑयल कंपनी है। तो एक आपका क्रूड ऑयल है, एक आपका ब्रेंट ऑयल है, तो ये कई हैं जिसमें आपका इंडिया का भी अभी हम प्रभाव देखेंगे। तो बेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट अमेरिका में स्थित एक क्रूड ऑयल कंपनी है जिसमें तेल के दाम लगातार आपकी क्या बेंचमार्क यही स्थापित करता है, तो तेल के दाम माइनस चालीस डॉलर प्रति बैरल पहुंच गए और एक बैरल में आपको याद होगा एक सौ उनसठ लीटर होता है, तो ये बातें ध्यान रखिएगा। और यह गिरावट द्वितीय विश्व युद्ध के बाद सबसे निचले स्तर पर पहुंच गई है, सबसे निचले स्तर पर पहुंच गई है। तो ऐसा क्यों, ये माइनस में क्यों पहुंच गया, निगेटिव ऑयल प्राइस क्यों हो गई? अगर हम इसको समझते हैं कि ये निगेटिव ऑयल प्राइस क्यों हो गई, तो निगेटिव ऑयल प्राइस का मतलब क्या होता है, क्योंकि जो तेल का प्रोडक्शन करते हैं क्रूड ऑयल का, उसके लिए आपका मशीनरी काफ़ी यानी सेटअप करना होता है, और उसमें अगर एक बार तेल का प्रोडक्शन बंद कर दिया गया तो जो मशीन होती है उसके कलपुर्जे ख़राब हो जाते और दूसरी बार सेटअप करना काफ़ी यानी महंगा हो जाता। तो अब स्थिति क्या हो गई, तेल खरीदने वाला कोई आपका तैयार नहीं है, तो जो टैंक है उसमें स्पेस नहीं है कि तेल क्रूड ऑयल को भंडारित किया जा सके। इसलिए जिनसे कंट्रैक्ट हुआ था, कंट्रैक्टर थे, उनसे कहा जा रहा आप तेल खरीदिए, आपको प्रति बैरल 40 यूएस डॉलर आपको हम अपनी तरफ से देंगे। तो ये स्थिति उत्पन्न हो गई है, इसी को निगेटिव ऑयल प्राइस कहा जाता है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा ये माइनस में क्यों पहुंच गया। अगली स्कीम है सुजलाम सुफलाम जल संचय आपका अभियान। समझ लेते हैं सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान एक कब 2018 में लॉन्च किया गया था और इसका उद्देश्य क्या था? वर्षा के जल का भंडारण करना और इसके लिए जो जल निकाय वाटर बॉडी होती हैं, वाटर बॉडी का मतलब हुआ जैसे झील हो गया, चेक डैम हो गया, नदी, तालाब, पोखर, जलाशय, इन सबको गहरा या डीपन करना। और इसे गुजरात अभी राज्य है वहाँ पर इसे शुरू किया गया था। तो गुजरात सरकार ने आदेश दिया है कि इसे आगे भी कंटिन्यू किया जाएगा। तो पूछ, पूछा जा सकता है सुजलाम सुफलाम जल संचय जो योजना है अभी हाल ही में इसको हरी झंडी फिर से किस राज्य सरकार ने दिया है? तो गुजरात सरकार के द्वारा दी गई है। अगला हम देख लेते हैं आपका अगला न्यूज में है वर्ल्ड बुक डे। तो वर्ल्ड बुक डे हर साल कब? ट्वेंटी थर्ड तेईस अप्रैल को मनाया जाता है। वर्ल्ड बुक डे को दो अन्य नामों से जाना जाता, एक इसका नाम है आपका world book and copyright day, world book and copyright day या इसी को international day of the book के नाम से जाना जाता है। तो क्वेश्चन पूछ लेगा, चाहे world book and copyright day पूछे या international day of the book पूछे या वर्ल्ड बुक डे पूछे, तीनों बात एक ही है। और ये 23 अप्रैल को मनाया जाता है। और किसके द्वारा ये मनाया जाता, अगर हम इसकी बात करें तो यूनेस्को के द्वारा मनाया जाता। और इसके अंतर्गत रीडिंग, पब्लिशिंग व कॉपीराइट को प्रमोट करना प्रमुख रूप से इसका लक्ष्य है। पहली बार एक कब मनाया गया था? तो प्रथम बार उन्नीस सौ पंचानबे में इसे मनाया गया था। अगला जो न्यूज में था अभी आपका रक्त कोष पोर्टल, ये काफ़ी न्यूज में रहा है क्योंकि thalassemia, sickle cell anaemia, sickle cell anaemia तथा हीमोफीलिया जैसे व्यक्तियों को यानी रक्त परिवर्तन करने के लिए रक्त आधान की इन्हें समय समय पर ज़रूरत होती है। तो इस दौरान सिकल सेल इनाम एनीमिया, थैलीसीमिया व हीमो हीमोफीलिया जैसे व्याधियों को ठीक करने के लिए रक्त कोष पोर्टल से ब्लड का प्रयोग किया जा रहा है। तो ये प्रारंभ कब हुआ था? 7 अप्रैल 2016 को इसे लॉन्च किया गया था। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा इसे शुरुआत की गई थी। आप जानते हो 7 अप्रैल क्यों? क्योंकि विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल को मनाया जाता है। तो ये है क्या? यह एक प्रकार का blood bank management information system है। Blood bank management information system है। एक बार फिर से रिपीट करते हैं, blood bank मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है, तो इससे क्या मदद मिलती है, तो ध्यान दीजिएगा, आपको इसके माध्यम से रक्त कोष पोर्टल के माध्यम से आप निकटतम ब्लड बैंक के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और उस ब्लड बैंक में कौन सा रक्त समूह उपस्थित है, ये सब जानकारी आपको रियल टाइम पर हर वक्त चौबीसों घंटे मिलती रहती है। और यह रक्त कोष पोर्टल के माध्यम से ड्रग कॉस्मेटिक एक्ट तथा नेशनल ब्लड पॉलिसी के दिशा निर्देशों को भी लागू किया जाता है। इसके बाद अगला न्यूज में था, अभी अनुसूचित क्षेत्रों में शिक्षकों की जो नई नौकरी दी जाती है हंड्रेड परसेंट आरक्षण लागू नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने इस संबंध में आ, एक फैसला दिया है। पाँच सदस्यीय पीठ ने आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के 2000 के फैसले 2000 सन में दिया गया था, उस फैसले को पलट दिया और कहा कि जो अनुसूचित क्षेत्र हैं, जो आदिवासी क्षेत्र हैं, आदिवासियों के माध्यम के शिक्षकों को ही नियुक्त किया जाना या क्या है, असंवैधानिक है, यानी मनमाना है वह अवैध है। तो इस फैसले को पलट दिया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो इसमें पाँच सदस्यीय संवैधानिक पीठ सुनवाई कर रही थी, जिसकी अध्यक्षता जस्टिस अरुण मिश्रा के द्वारा की गई। अगर अन्य चार जजों की बात करें तो इनमें अन्य चार कौन थे? विनीत बनर्जी, विनीत सॉरी इंदिरा बनर्जी, विनीत सरन, एम आर शाह, अनिरुद्ध बोस, इतने लोग शामिल थे। तो अब क्वेश्चन आपको मेंबर आपका अध्यक्ष पता होना चाहिए और आपका कौन थे, अरुण मिश्र थे और चार अन्य सदस्य कौन थे, तो मोटा मोटा एक आपका पता होना चाहिए। कभी कभी क्वेश्चन ऐसे भी पीसीएस में पूछे गए हैं। तो इंदिरा बनर्जी, विनीत सरन, एम आर शाह, अनिरुद्ध बोस शामिल थे। अब इसमें सुप्रीम कोर्ट ने हवाला दिया इंदिरा साहनीवाद, जो कि उन्नीस सौ बानबे, इसी को मंडल केस के नाम से भी जाना जाता। तो मंडल केस के अंतर्गत यानी इंदिरा साहनी केस उन्नीस सौ बानबे में फैसला सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया था और कहा कि किसी भी सूरत में 50 परसेंट से ज़्यादा आरक्षण नहीं दिया जा सकता है। 50 परसेंट और ये 100 परसेंट का आरक्षण जो भी ये आपका आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा दिया गया था, यह आदेश मनमाना, अवैध व असंवैधानिक है। आप मनमाना, अवैध व असंवैधानिक है, तो इसे अवैध ठहरा दिया है। तो ये आपका एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। अगला न्यूज में था, कोरोना जांच के लिए कम बनी कम कीमत वाली टेस्ट किट का एक विकास किया गया है और इसके माध्यम से जांच एक घंटे से कम समय में की जा सकती है। इसी कोरोना जांच की जो टेस्ट किट विकसित की गई उसी को फेलूदा नाम दिया गया है। फेलूदा का विकास किसने किया? तो देवज्योतित चक्रवर्ती व सौविक मैती। एक बार फिर से नाम रिपीट करते हैं, देव ज्योतित चक्रवर्ती व सौविक मैती के द्वारा इसका विकास किया गया है। और इसमें दो संस्थाएँ प्रमुख रूप से भूमिका अदा की हैं। एक को C S I R C S I R कहा जाता, इसे को council for scientific and industrial research के नाम से जाना जाता है। दूसरी है institute of genomics and integrative biology के नाम से जाना जाता, आई जी आई बी के नाम से जाना जाता, institute of genomics and integrative biology C S I R और आई जी आई बी ने संयुक्त रूप से इसको निर्मित फेलुदा को किया है। अब सी एस आई आर की बात करें तो 1942 में इसकी स्थापना की गई थी और एक अधिनियम के माध्यम से सी एस आई आर अधिनियम 1942, इसलिए यह एक प्रकार की स्टैट्यूटरी या सांविधिक निकाय है। पीछे की क्लास में इसके बारे में डिटेल में डिस्कस कर चुके। और इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती? प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है सी एस आई आर की। अब नाम फेलुदा इसका दिया गया तो प्रश्न है फेलुदा नाम क्यों दिया गया? क्योंकि मशहूर फिल्मकार सत्यजीत रे की कहानी के जासूसी चरित्र जो फेलुदा है उन्हीं को आधार बनाते हुए इसका नाम फेलुदा दिया गया है। अगला आपका फिर सुप्रीम कोर्ट का एक डिसीजन आया, राज्य सरकार को गन्ने का स्टेट एडवाइजरी प्राइस यानी इसी को एस ए पी कहा जाता तय करने का अधिकार है। इस सुप्रीम कोर्ट ने अभी फैसला सुनाया है। यानी अब स्टेट एडवाइजरी प्राइस जो गन्ने का होता वो कौन तय कर सकती हैं? राज्य सरकारों के द्वारा तय कर तय किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राज्य सरकारों को केंद्र द्वारा तय किए गए न्यूनतम मूल्य से जो मिनिमम प्राइस है न्यूनतम मूल्य से अधिक एस ए पी तय करने का अधिकार है। वो न्यूनतम मूल्य से कम, मान लो जितना मिनिमम प्राइस गन्ने का तय कर दिया गया केंद्र सरकार के द्वारा, उससे कम मूल्य पर वो S A P state advisory price तय नहीं कर सकती। लेकिन वो चाहती हैं कि वो मिनिमम प्राइस से अधिक कीमत पर स्टेट एडवाइजरी प्राइस घोषित करें तो आराम से वो गन्ने के लिए तय कर सकती हैं। इसके लिए दो फैसले का इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने हवाला दिया। एक फैसला जिसे टीका राम जी के नाम से जाना जाता और दूसरा case UP cooperative cane union federation, UP cooperative cane union federation के नाम से जाना जाता। सुप्रीम कोर्ट ने कहा टीका राम जी व UP cooperative cane union federation में कोई विरोधाभास नहीं है, कोई विरोधाभास नहीं है, इसलिए इस केस को सात सदस्यीय पीठ के पास भेजने की कोई ज़रूरत नहीं है।
ज़रूरत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने हवाला दिया कि गन्ना नियंत्रण आदेश जो उन्नीस है, उसका उपबंध सेक्शन तीन के अनुसार केंद्र सरकार को मिनिमम प्राइस तय करने व राज्य सरकार को एडवाइस प्राइस तय करने का अधिकार दिया गया है। इसलिए इसे यानी सुप्रीम कोर्ट में या सात सदस्यीय पीठ में अब भेजने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको ध्यान ये भी उल्लेखनीय है कि उन्नीस सौ छियानवे में यह फैसला 1996 में इलाहाबाद हाई कोर्ट में यानी केस किया गया था। तो उसी के संबंध में अभी ये डिसीजन आया है। फिर मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को बिल्कुल आपका क्लियर कर दिया है। अगला सबसे लास्ट में जो न्यूज़ थी, ध्यान से समझिएगा, ईरान ने सैन सैटेलाइट, ईरान ने सैन सैटेलाइट नूर को लॉन्च किया है। ईरान के द्वारा एक सैन सैटेलाइट, मिलिट्री सैटेलाइट नूर को लॉन्च किया गया। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता, नूर किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ईरान के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। ये कितने ऊंचे कक्षा में स्थापित किया गया? तो 425 किलोमीटर की ऊंचाई पर वाली कक्षा में इसे स्थापित किया गया। और दिलचस्प बात यह है कि यह ईरान का पहला मिलिट्री यानी कि सैन्य सैटेलाइट है, सैन्य सैटेलाइट है। इसी के साथ एक और करंट में था, ये काफ़ी न्यूज में आते रहते हैं, आपके सैंड आर्टिस्ट हैं, sand artist artist sand artist आप लोग जानते ही हो। सैंड आर्टिस्ट का मतलब बालू, बालू से जो आ, कलाकृतियाँ या आकृतियाँ बनाते उसी को सैंड आर्टिस्ट कहा जाता। और इन्हीं का नाम है सुदर्शन पटनायक, सुदर्शन इन्हीं का नाम है सुदर्शन पटनायक। तो ये सैंड आर्टिस्ट सुदर्शन पटनायक के द्वारा अभी पुरी में यानी कोविड नाइन्टीन से आ, आ, के संबंध में, कोविड नाइन्टीन के संबंध में लॉकडाउन का पालन करने व कोविड नाइन्टीन महामारी के संबंध में जागरूकता फैलाने के लिए कई कलाकृतियों का, कई आपकी सैंड आरतियों आकृतियों का निर्माण किया गया है। दिलचस्प बात यह है कि 2014 में इन्हें पद्मश्री से भी नवाजा जा चुका है। तो आज का ये डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। Thank you, thank you very much.